कर्म में होगी बड़ी वृद्धि, कर्म में होगी बड़ी वृद्धि, अचानक लाभ की प्राप्ति। नमस्कार, मैं astroguruma dr jyotijoshi आप सभी ज्योतिष प्रेमियों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। ग्रह लगातार भ्रमण करते रहते हैं, गोचर द्वारा एक राशि से दूसरे राशि में प्रवेश करते हैं। उसका शुभ और अशुभ ऐसे दोनों प्रकार से मनुष्य जीवन पर प्रभाव पड़ता है। ज्योतिष दृष्टिकोण से वह अत्यंत महत्वपूर्ण घटना होती है, इसीलिए हम सदैव ग्रहों के राशि परिवर्तन का विश्लेषण करते हैं। उसके अनुसार आने वाले 22 अप्रैल को एक बड़ी घटना होने वाली है। वह घटना है Guru maharaj का राशि परिवर्तन। Guru maharaj प्राकृतिक शुभ ग्रह होने के कारण उनके राशि परिवर्तन का विशेष महत्व होता है। मनुष्य जीवन पर उसका बड़ा प्रभाव पड़ता है, इसीलिए हम राशि के अनुसार उनके प्रभाव का विश्लेषण कर रहे हैं। उसमें आज हम मकर राशि पर क्या प्रभाव होगा इसे विस्तार से समझने वाले हैं। साथ ही इस काल में करने वाले विशेष उपाय मैं आपको बताने वाली हूँ, इसीलिए आज के भाग को अंत तक देखें। Guru maharaj के राशि परिवर्तन के प्रभाव को समझने से पहले गुरु ग्रह और उनके कारकत्व को समझना हमारे लिए आवश्यक है। 22 अप्रैल 2023 को गुरुदेव राशि परिवर्तन करेंगे। ज्योतिष के दृष्टि से यह अत्यंत बड़ी घटना होगी। गुरुदेव उस दिन मीन राशि से मेष राशि में प्रवेश करेंगे। गुरुदेव का राशि परिवर्तन सदैव महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि मनुष्य जीवन के सभी महत्वपूर्ण चीजें उनके कारकत्वों में आती है। फिर चाहे बालक का जन्म हो, पढ़ाई हो, विवाह, करियर में उचित मार्ग से धन प्राप्ति, अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करना, वास्तु, ऐसी सभी महत्वपूर्ण चीजें Guru maharaj के कारकत्व में आती है। हम जब प्राकृतिक कुंडली को देखते हैं तो द्वितीय, पंचम, सप्तम, नवम, एकादश इन सभी स्थानों का स्वामित्व Guru maharaj के पास है। अर्थात आपका परिवार, आपका धन, आपकी वाणी, आपकी शिक्षा, आपकी संतति, आपका वैवाहिक जीवन साथी, आपका व्यावसायिक भागीदार, आपका भाग्य, आपका पिछला जन्म, आपके पिता, आपके दादाजी, आपके परिवार का इतिहास, इस जन्म में आप क्या प्राप्त करने वाले हो आदि सभी देने वाले कोई है तो वह Guru maharaj है। वे सभी देवों को मार्गदर्शन करने वाले देव गुरु बृहस्पति है। सभी ग्रहों में सबसे अधिक शुभ ग्रह के रूप में उनकी अपनी विशेष पहचान है, इसीलिए वे सदैव शुभ फल प्रदान करने के लिए बाध्य होते हैं। अष्टक वर्ग पद्धति में भी सबसे अधिक बिंदु यदि किसी ग्रह के पास हो तो वह Guru maharaj है।
वे कुंडली के प्रथम स्थान में हो तो अकेले ही कुंडली को प्रबल बनाने का सामर्थ्य उनके पास होता है। यहाँ तक कि वे कुंडली के एक हजार दोषों का निवारण करते हैं, ऐसा भी कहा जाता है। Guru maharaj को पंचम, सप्तम और नवम ऐसी कुल तीन दृष्टियां होती है। महत्वपूर्ण बात है कि उनकी दृष्टि को अमृत दृष्टि कहा जाता है। जहां उनकी दृष्टि पड़ती है वहां की अशुभता को कम कर शुभता बढ़ाना, यह दोनों चीजें वे एक साथ करते हैं। अर्थात कुंडली के पंचम स्थान पर उनकी दृष्टि हो तो वे जातक को पढ़ाई में मदद करते हैं। पढ़ाई में सफलता प्राप्त करने के लिए वह दृष्टि महत्वपूर्ण होती है। साथ ही अन्य किसी कारणों से यदि पढ़ाई में बाधा आने वाली हो तो वे उस बाधा को भी कम करते हैं। Guru maharaj की शुभ दृष्टि से वैवाहिक सौख्य में वृद्धि होती है। वैवाहिक जीवन में संसार में आनंद प्रसन्नता निर्माण करते हैं। उसी समय यदि विवाह में कुछ बाधाएं आने वाली हो तो उन्हें भी कम करने का सामर्थ्य उनकी दृष्टि में होता है। ऐसे यह देवगुरु बृहस्पति है। गुरु अर्थात ज्ञान, गुरु अर्थात बुद्धिमत्ता, गुरु सात्विक ग्रह, देने वाला ग्रह के रूप में उनकी पहचान है। तो ऐसे यह गुरुदेव अब ग्रहों के सेनापति की राशि में अर्थात मेष राशि में प्रवेश करेंगे। किसी भी राज्य को सुचारू रूप से चलाने के लिए दो व्यक्ति महत्वपूर्ण माने जाते हैं। एक है समय समय पर उचित मार्गदर्शन करने वाले गुरु और दूसरा है राज्य का सेनापति। उन्हें हम राजा के दोनों हाथ भी कह सकते हैं। इसीलिए ग्रहों के राजा रविदेव को गुरु और मंगल का सहयोग सदैव लगता है, क्योंकि रवि राजा है, मंगल सेनापति है और गुरुदेव गुरु बृहस्पति है। हर समय जब हम गुरु परिवर्तन का अध्ययन करते हैं तो कई बार हम गुरु के शुभ परिणाम देखने को मिलते हैं, लेकिन इस गुरु परिवर्तन का अध्ययन करते समय हमें तीन विभाग करने पड़ेंगे। गुरु परिवर्तन होने के बाद अर्थात 22 अप्रैल से जून महीने के अंत तक का एक विभाग आएगा, जून से अक्टूबर तक के काल का दूसरा विभाग आएगा और अक्टूबर से अप्रैल तक तीसरा विभाग आएगा। इन तीनों भागों में गुरु परिवर्तन के परिणाम बदलते रहेंगे। उन बदलते परिणामों को हम राशि के अनुसार अध्ययन कर रहे हैं। उसमें हम मकर राशि पर होने वाले परिणामों का विस्तार से अध्ययन करेंगे। सर्व ज्योतिष प्रेमी आणि अभ्यासकांसाठी एक परिपूर्ण ज्योतिष बनण्याची सुवर्ण संधी चालून आली आहे।
ज्योतिष महासंमेलन दिनांक अकरा आणि बारा जून दोन हजार तेवीस रोजी पुण्यातल्या पावनभूमीत हॉटेल प्रेसिडेंट प्रभात रोड इथे हे महाअधिवेशन होत आहे. या अधिवेशनात सहभागी होण्यासाठी आपल्याला आधी नाव नोंदणी करावी लागेल. त्यासाठी शुल्क आहे केवळ अठराशे रुपये आणि वीस एप्रिल पूर्वी नोंदणी केल्यास मिळेल दोनशे रुपयाची मोठी सवलत. विशेष प्रतिनिधी किंवा समिती सदस्य म्हणून नाव नोंदणीसाठी अनुक्रमे एक्केचाळीसशे आणि पंचवीसशे रुपये शुल्क असेल. अशा सदस्यांचा होईल मान्यवरांच्या हस्ते शाल, श्रीफळ आणि स्मृतिचिन्ह देऊन सन्मान. सर्वांसाठी असेल चहा, नाश्ता, भोजन, हाय टी. मग उशीर कशाला? Nine eight five double zero nine eight six double eight या नंबरवर फोन पे, जी पे करून आपली नोंदणी निश्चित करा आणि महाअधिवेशनात सहभागी व्हा. नोंदणीसाठी पुन्हा एकदा नंबर सांगते, nine eight five double zero nine eight six double eight. अधिक माहिती तुम्हाला डिस्क्रिप्शन बॉक्समध्ये उपलब्ध असेल. मकर राशि की दृष्टि से विचार करें तो Guru maharaj अब तक आपके तृतीय स्थान में विराजमान थे। अब वे राशि परिवर्तन कर आपके चतुर्थ स्थान में केंद्र में प्रवेश करेंगे, अर्थात वे अपने मीन राशि से मित्र ग्रह की मेष राशि में प्रवेश करेंगे। महत्वपूर्ण बात है कि वहाँ पहले से ही राहु ग्रह विराजमान है, जिस कारण आपके चतुर्थ स्थान में गुरु राहु का गठबंधन होगा। वे दोनों एक दूसरे के शत्रु ग्रह माने जाते हैं। इस परिवर्तन के समय वहाँ बुध और रवि देव भी उपस्थित होंगे। कुल मिलाकर मकर राशि की दृष्टि से विचार करें तो आपके चतुर्थ स्थान में होने वाला यह गठबंधन वास्तु, वाहन, व्यवसाय की दृष्टि से परेशानी निर्माण करने की संभावना है। तो क्या इस संपूर्ण काल में समस्या निर्माण होगी? तो ऐसा कतई नहीं हो सकता। जैसा मैंने पहले भी कहा, इस काल को हम तीन विभागों में विभाजित कर रहे हैं। 22 अप्रैल को गुरुदेव आपके चतुर्थ स्थान में प्रवेश करेंगे। 22 अप्रैल से 25 मई तक के काल में वास्तु वाहन के संदर्भ में आपके लिए तीव्र दुष्परिणाम निर्माण होंगे। इसीलिए जिन जातकों ने वास्तु या वाहन की योजना बनाई हो तो आपके लिए थोड़ी प्रतीक्षा करने की सलाह दी जाती है। उसके लिए यह काल कतई ठीक नहीं है, क्योंकि इस काल में यदि आप व्यवहार करते हो तो उसमें फंसाए जाने की संभावना नकारा नहीं जाएगा। वैसे भी इन चीज़ों को हम रोज़ रोज़ नहीं लेते। यह चीज़ें यदि शुभ योग पर ली जाए तो वे अधिक लाभकारी सिद्ध होती है। इसीलिए किसी भी प्रकार की जल्दबाजी न करते हुए आप शुभ योग की प्रतीक्षा करें।
इसके बाद 25 मई से 30 अक्टूबर तक के काल को हम सामान्य काल कह सकते हैं, अर्थात आपको थोड़ी परेशानी अवश्य होगी, लेकिन किसी भी प्रकार की बड़ी समस्या निर्माण होने की संभावना कम रहेगी। इस काल में मध्यम ग्रह स्थिति होगी जो आपको सहयोग करेगी, लेकिन आप बड़ी उन्नति करेंगे ऐसा कह, कहा जा सकता है। इसके बाद 30 अक्टूबर के आगे के काल का विचार करें तो Guru maharaj का यह गोचर मकर राशि के लिए विभिन्न दृष्टियों से लाभकारी सिद्ध होगा, इसीलिए उस काल का पूरा उपयोग कीजिए।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
जैसा कि हमें पता है, गुरु और राहु इन दोनों ग्रहों को पंचम, सप्तम और नवम ऐसी कुल तीन दृष्टियां होती है। स्थान के साथ उनकी दृष्टि महत्वपूर्ण मानी जाती है, क्योंकि उनके दृष्टि का भी बड़ा प्रभाव पड़ता है। इतना ही नहीं, Guru maharaj की दृष्टि को अमृत दृष्टि कहा जाता है। उस अनुसार चतुर्थ स्थान के गुरु राहु की पंचम दृष्टि आपके अष्टम स्थान पर, सप्तम दृष्टि दशम स्थान पर और नवम दृष्टि आपके व्यय स्थान पर होगी। एक ही समय पर पड़ने वाले दो शत्रु ग्रहों की दृष्टि इन तीनों स्थानों में यदि समस्या निर्माण करती है तो यह बात निश्चित रूप से आपके लिए परेशानी का कारण बनेगी। लेकिन 30 अक्टूबर के बाद जब राहु ग्रह राशि परिवर्तन कर आपके तृतीय स्थान में प्रवेश करेगा, तब आपके लिए लाभकारी स्थिति सिद्ध होगी, क्योंकि कुंडली के तृतीय स्थान को उपचय स्थान कहा जाता है, जो राहु को विशेष रूप से अच्छा लगता है। उससे भी महत्वपूर्ण बात है कि गुरुदेव राहु के गठबंधन में होने के कारण आपको जो शुभ परिणाम नहीं दे सकते थे, वहां से उनकी दृष्टि के भी आपको शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। उस अनुसार Guru maharaj की पंचम दृष्टि आपके अष्टम स्थान पर होगी, जिससे अचानक धन लाभ होना, प्रॉपर्टी से लाभ होना, इंश्योरेंस से लाभ होना, पारिवारिक प्रॉपर्टी से लाभ होना, ऐसे विभिन्न लाभ प्राप्त होने की संभावना है। इसीलिए उस दृष्टि से प्रयास बढ़ाए। Guru maharaj की सप्तम दृष्टि आपके दशम स्थान पर रहेगी। कुंडली के दशम स्थान को कर्म स्थान कहा जाता है। यह दृष्टि भी आपके लिए लाभकारी रहेगी। आप नौकरी या व्यवसाय में उचित पद्धति से मार्गक्रमण करेंगे। 30 अक्टूबर से 1 मई तक का वह काल होगा जो आपके लिए अत्यंत लाभकारी रहेगा। Guru maharaj की अमृत दृष्टि से आपका कर्म स्थान प्रबल होगा, जिसके बल आप उन्नति की दिशा में आगे बढ़ते रहेंगे।
चतुर्थ स्थान के Guru maharaj की नवम दृष्टि आपके व्यय स्थान पर होगी, जो आपके लिए यात्रा के कई योग निर्माण करेगी। आपके व्यय स्थान में Guru maharaj की धनु राशि आती है, जिस कारण वहां पड़ने वाली Guru maharaj के दृष्टि से आपके लिए यात्रा से धन लाभ के योग निर्माण होंगे। अप्रत्याशित धन लाभ के अवसर भी निर्माण होंगे। इतना ही नहीं, इस काल में आपके लिए वास्तु योग निर्माण होंगे और वह लाभकारी रहेंगे। अर्थात आपके लिए वास्तु योग 30 अक्टूबर के बाद निर्माण होंगे, इस बात को ध्यान में लीजिए। संक्षेप में 30 अक्टूबर से 1 मई तक का काल मकर जातकों के लिए लाभकारी रहेगा। उपायों की दृष्टि से विचार करें तो ज्योतिष में कई छोटे-छोटे और सरल उपाय बताए गए हैं, जो कोई भी सरलता से कर सकता है। इसीलिए विशेष कुछ करने की आवश्यकता नहीं होती। उपाय भले ही छोटे हो लेकिन उनका परिणाम बड़ा होता है। शर्त केवल इतनी कि उपाय पूर्ण श्रद्धा से करें। उस अनुसार मकर राशि की दृष्टि से विचार करें तो आपने हर गुरुवार को Guru maharaj के वैदिक मंत्र का जाप करना है। ऐसा करने से मोटापा या पेट से संबंधित विकार भी दूर होंगे। साथ ही गरीब निर्धन व्यक्ति की आर्थिक सहायता भी करनी चाहिए। इन उपायों के आपको शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। इस प्रकार मेष से लेकर मीन तक हर राशि के लिए Guru maharaj के राशि परिवर्तन का परिणाम समझने के लिए हमने 12 वीडियो आपके इस चैनल पर अपलोड किए हैं। यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक एवं सब्सक्राइब अवश्य करें। कमेंट बॉक्स में जय ज्योतिष लिखना ना भूलें। साथ ही हमसे संपर्क करना है तो व्हाट्सएप पर मैसेज करें। कृपया आपको फ़ोन नहीं करना है, आपके कॉल हम नहीं उठा सकते। आपके मैसेज करने पर रिप्लाई दिया जाएगा। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।